दोस्तो आज की इस यूडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तो आप राश्टे मद्दाता सेवा पोटल में आप अपना राजिशेशन करके लोगिन कैसे करते हैं इसकी पूरी जंदकरी में आपको इस यूडियो में देने वाला हूं तो फ्री दोस्तो आप सभी लोगों दोसे निवर देने की आप इस वीडियो को सुझ से लेकर अंध तक जिरुर देखना और दोस्तों हो सकते इस वीडियो को लाइक शेर और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलना तो चलिए दोस्तों वीडियो चुरू करते हैं राश्टीय मद्दाता सेवा पोर्टल में ने के पूब्ट जया राश्टीय मद्दाता सेवा पोर्टल इसका अब दोस्तों यहां पर आपका सामने कुछ इस तरह का एंटरपेश ओपन हो जाएगा यहां पर दोस्तों आपको सबसे पर चॉल्लिंप पे कलिक करना होगा जैसे दोस्तों आप इस पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहांप इस पे क्लिक करते हो तो यहांप आपके समय कुछ इस तरह का इंटरस ओपन हो जाता है यहाँ पर दोस्तों आप देख पर हो कि यहाँ पर मेरे ID पहले से ही लोगिन है तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगिन करने के लिए आपको आपके ID और पास्वड दर्ज करना होगा लेकिन दोस्तों अगर आपके पास ID पास्वड नहीं है तो इसके लिए दोस्तो आपको register करना होगा register करने के लिए दोस्तो आप आपको देख पहरूँ की don't here account register as a new user तो इस पिर आपको click करना होगा जैसे आप इस पर click करते हैं तो दोस्तो यहापर आपको सामने कुछ इस तरह का page open हो जाता है यहाँ पर दोस्तो सबसे पहले आपको आपका mobile नमेर डाल के वो दोस्तो send OTP करके verify करना होगा तो दोस्तो मैं यहाँ पर अपना mobile नमेर डाल देता हूँ mobile नमेर डालने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको यह capture fill करना होगा कि तो दोस्तु कि मैं यहां पर केच्छा फिल कर रहा हूं केच्छा फिल क्रने वाद स्थDlsa यहां पर आपको सेंड सब्सकी कर्ेंशन कोई क्त जचलिक होगा दां यहां पर आपके मोबैल लंच आजएगी ने सब्सक्राइबट करने वह के तो दुम करने वह दोस्तो इसका मतलब होता है कि आपको वोटर एडिकारड नमर दर्च करना होगा अगर आपके पस नहीं है तो आपको अपका लाश्ट नेम धर्च करना होगा अगर दोस्तो आपका लाश्ट नहीं हैं तो दोस्तों आप इससे खाली भी छोड़ सकते हो उसके अबर दोस्तों यहां पर आपको email ID दर्डच करनी होगी तो दोस्तों उपनी email ID कर दता हूं फ़र दे CC अब अपर इसके पद दोस्तों, यहां पर आपको वापस से confirm password करना होगा, same password आपको type करना होगा यह सारे सबस्विख करने हो धो Ada Das, यहां पर आपको register पे click करना होगा यहां पर register पे click करते हैं, तो यहां पर आपका registration successful हो चुका है, यह देखें दोस्तों इसके बाद दोस्तों यह आपको AUTOMATIC LOGIN PACE पर ले आएगा यहाँ पर दोस्तों आपका यूजरनेम आपकी E-mail ID होगी और दोस्तों पासवर्ड क्रेड कहता तो दोस्तों वो आपका पासवर्ड होगा तो दोस्तों यहाँ पर आपका E-mail ID तो दोस्तों आप इस तरी के से रेजिस्टर करके लोगिन कर सकते हो और दोस्तों इसके सेवाओं पर आप उठा सकते हो आशा करतों के आपको यूडियो पसल आएवगा तो प्लीज दोस्तों आप इस यूडियो को लाइक शेर और इस चेनल को सब्सक्राइब करना मत बुलना